Hello and welcome to the Knowledge Source. आज के इस एडिटोरियल डिस्कशन में आज हम बात करने वाले हैं development of Covid new vaccine जो अभी आया है, जिसमें कि आईसीएमआर ऐसा क्लेम कर रहा है कि by the fifteenth of August 2022, sorry by the fifteenth of August 2020 ICMR ऐसा क्लेम कर रहा है कि कोविड नाइन्टीन की जो वैक्सीन है वो तैयार हो जाएगी इंडिया में बाय the indigenous, मतलब कि अपने आप इंडिया में खुद विकसित होगी, ऐसा आईसीएमआर के बाद क्लेम कर रहा है। तो इसके बाद डिफरेंट बायोलॉजिस्ट ने ऐसा इसके ऊपर क्वेश्चंस मार्क किया कि ऐसा कैसे हो सकता है कि इतनी जल्दी बिना क्लिनिकल ट्रायल के और बिना ऐसी कोई वैलिड प्रूफ के आईसीएमआर ऐसा दावा कर रहा है कि कोविड नाइन्टीन की वैक्सीन वो फिफ्टींथ ऑफ अगस्त तक ला देगी इस साल ही। तो इसके बाद डिफरेंट क्वेश्चंस इवन अराइज होने के बाद आईसीएमआर ने ऐसा अभी क्लैरिफाई किया है कि फिफ्टींथ अगस्त जो उन्होंने ऐसा जुलाई सेकेंड को ऐसा स्टेटमेंट जारी किया था ट्वेल्थ हॉस्पिटल्स के लिए, जहाँ पे उन्होंने ऐसा उनने आईसीएमआर का कहना है कि the basically वो आइडिया ये था कि रेड टेपिज्म ना हो, क्योंकि आईसीएमआर की जो जो भी इस वैक्सीन से ट्रायल्स हों इसके चलते इसमें कुछ डेटा लीक ना हो, ऐसा भी एक ऐसा भी एक स्टेटमेंट ऐसा माना जा रहा है। और इसमें आईसीएमआर ने ये भी क्लैरिफाई किया है कि हम पूरे सीक्वेंस में जाएंगे थ्री फेजेस में, और पूरे डेटा के साथ हम फुल प्रूफ आएंगे कि, कि हम वैक्सीन्स जो बनाएंगे वो क्लिनिकली अप्रूव्ड होगा और ह्यूमंस को कोई ऐसा हार्म हार्म नहीं करेगा। तो इसमें हम देखते हैं कि डब्ल्यू एच ओ का गाइडलाइन क्या है, जिसमें कि डब्ल्यू एच ओ ने ऐसा गाइडलाइन दिया है हर किसी को कि क्लिनिकल ट्रायल और या किसी भी वैक्सीन को मार्केट में लाने के आ, क्या होने चाहिए क्लिनिकल ट्रायल और इसमें गाइडलाइंस किस तरीके की फॉलो करनी होगी, ये डब्ल्यू एच ओ ने बहुत ही एलोबरेटली दिया है। तो आइए देखते हैं। तो सबसे पहले मैं बता दूं कि जो भी ये प्रोसीजर है वो क्लिनिकल ट्रायल की अप्रूवल, वो एक एथिक्स कमेटी होती है जहाँ पे ये अप्रूव करती है कि कोई भी मेडिसिन जो है या कोई भी वैक्सीन है वो ह्यूमंस की ट्रायल्स के लिए जा सकती है या नहीं जा सकती है, जिसमें एटलीस्ट सिक्स मेंबर्स होते हैं। और अगर इंडिया की बात करें तो टॉप नॉच रैंकर की अगर एम्स तो बेसिकली होगी ही होगी, और इसके बाद आ, और भी सारे जो इम्पोर्टेंट हॉस्पिटल्स हैं वो इसके अंडर एथिक्स कमेटी के अंदर होती हैं, और वो सारी कमेटी जो होती है वो एनालाइज करती है कि वैक्सीन किस तरीके से पेशेंट पे वर्क कर रहा है, और इसके बाद ही ये पेशेंट पे या ह्यूमन ट्रायल्स के लिए बाज़ार में या फिर क्लिनिकल फैसिलिटीज़ में ये लाया जाता है। ठीक है, तो अगर मैं बात करूं तो डिफरेंट अगर क्लिनिकल ट्रायल्स होते हैं वो जनरली डब्ल्यू एच ओ के अकॉर्डिंग तीन फेजेस में होने चाहिए, जिसमें कि पहला जो फेज होता है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, जिसमें कि small numbers of healthy adults के ऊपर ये वैक्सीन्स जो होती हैं वो लाया जाता है, और इसके बाद जो भी ट्रायल्स होते हैं उसमें ये देखा जाता है कि ये जो वैक्सीन है वो उसकी सेफ्टी कितनी है और उन सब पैरामीटर्स पे सेफ्टी की क्या वो खरा उतरता है या नहीं उतरता है। जब ये पहला ट्रायल कंप्लीट हो जाता है तो सेकंड फेज में ये जाता है, जिसमें कि लार्जर नंबर ऑफ पार्टिसिपेंट्स इसमें इंक्लूड होते हैं और इसका जो मेन फोकस होता है वो ये होता है कि इसकी जो इफेक्ट होती है बॉडी के ऊपर वो किस तरीके की होती है, क्या ये एंटीबॉडी की क्रिएट करता है या ये बॉडी को एक्सेप्ट करता है ये वैक्सीन, या क्या ये वैक्सीन उस लेवल तक की है जहाँ पे ये डिफरेंट वायरसेस या डिफरेंट डिफरेंट डिजीज़ क्रिएटिंग चीज़ों से ये लड़ सके। तो ऐसा ये फेज़ सेकंड में होता है। और जब सेकंड फेज़ भी कंप्लीट हो जाता है तो ये डब्ल्यू एच ओ के अकॉर्डिंग थर्ड फेज़ में जाया जाता है, जहाँ पे जो ये जो नंबर्स हैं पीपल्स जो इंक्लूड होंगे क्लिनिकल ट्रायल्स के लिए वो बहुत ही ज़्यादा होता है, इवन ट्वेंटी थाउजेंड से लेके थर्टी थाउजेंड तक। तो आप ये देख सकते हैं कि large mass of people third phase में इंक्लूड होते हैं बिफोर गोइंग अहेड, जिसमें कि uh, इसमें डिफरेंट रेगुलेटरी एजेंसीज भी आ जाती हैं और वो ऐसा इंश्योर करती हैं कि वैक्सीन का कोई साइड इफेक्ट ना हो। सो ये तीन फेजेज होती हैं जिसमें कि वैक्सीन्स को मार्केट में अवेलेबल कराने के लिए कॉमन मैन के लिए ये तीन फेजेस फेजेस में डब्ल्यू एच ओ के अकॉर्डिंग लाना ज़रूरी है कोई भी क्लिनिकल ट्रायल्स के लिए। ये ये आपको याद रखना है। तो हम अब नेक्स्ट टॉपिक पे पहुंचते हैं कि क्लिनिकल ट्रायल्स के लिए जो भी क्लिनिकल ट्रायल्स होते हैं उसमें से चैलेंजेस क्या-क्या होते हैं। तो सबसे पहले जो चैलेंजेस होता है कि वॉलंटियर्स किसी को ढूंढना who agree to sort an untested vaccine। तो सबसे पहले आपको ये देखना होता है कि अगर वैक्सीन कोई भी पहली बार जब अगर ह्यूमन पे ये ट्रायल होता है तो क्या ये वैक्सीन किसी बॉडी पे इम्पैक्ट करेगी, क्या वो उसके बॉडी को आ, कुछ ऐसी हार्मफुल हार्मफुल क्रिएट कर सकती, हार्म्स क्रिएट कर सकती है उस बॉडी में, जिसमें कि डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें फिर उसके साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं। तो सबसे पहले तो इसमें वॉलंटियर्स की जो भूमिका होती है वो बहुत बड़ी होती है, और जिसमें कि कई बार आप देखते होंगे कि डिफरेंट कंपनियां, जो डिफरेंट कंपनीज होती हैं वो वॉलंटियर्स को बहुत ही ह्यूज अमाउंट देती हैं कि आप आइए इस क्लिनिकल ट्रायल के लिए आप पार्टिसिपेट कीजिए और मैं हम आपको different large chunk of amount देंगे, इसमें कि अगर कुछ मिसहैप हो सकता है तो इसकी कंपनसेशन आपको बखूबी की जाएगी। इसके बाद जो होती है इसमें जो क्लिनिकल ट्रायल में जो चैलेंजेस होती हैं वो होता है रिसर्च, जो जिसमें मॉनिटर किया जाता है कि डेटा जो है वो ज़्यादा टाइम ना ले और वॉलंटियर को इस इसकी कोई, मैं जैसा मैंने आपको बताया कि एंटीबॉडी क्रिएट ना कर ले, तो ये सब ध्यान देना होता है कि कोई भी अगर वैक्सीन या कोई भी मेडिसिन दे रही है उसकी एंटीबॉडी क्रिएट करके पेशेंट को या वो वॉलंटियर जिसमें वो जो पार्टिसिपेट हो रहा है उसको कहीं उसकी जान को खतरा ना पहुंचा सके। तो अगर इसके बाद हम बात करें कि सबसे जो इम्पोर्टेंट होती है वो ट्रायल सब्जेक्ट्स को इन्फॉर्म करना कि इसकी क्या हार्मफुल हो, हो सकती है अगर कोई भी मेडिसिन या वैक्सीन है बिफोर पार्टिसिपेशंस की, और विद इन मतलब आपको आ, कोई भी वॉलंटियर इसमें सपोर्ट हो ले रहा है उसको आप क्लीन एंड ट्रांसपेरेंट मैनर में बताएं कि आपको आपके ऊपर ये हो सकता है अगर कुछ प्रॉब्लम हो सकती है, ताकि वो बाद में उसे वो खुद डिसाइड कर सके कि मुझे इसमें पार्टिसिपेशन लेना है कि नहीं लेना है। इसके बाद जो नंबर आता है जिसमें कि क्वालिटी ऑफ डेटा जो सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर प्ले करता है, जहाँ पे रिप्रोडक्सिबिलिटी एंड द कंपैटिबिलिटी, जैसा मैंने आपको बताया कि बॉडी किसी एंटीजन को या किसी भी एंटीबॉडी को एक्सेप्ट कर रही है नहीं या नहीं कर रही है, ये सबसे बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर है। और अगर इन केस कोई भी बॉडी उसको कोई भी वैक्सीन या मेडिसिन को एक्सेप्ट नहीं करती है तो मे भी ऐसा सिचुएशन आ सकता है जहाँ पे ये बॉडी को हार्म कर सकती है, ठीक है। तो इसके बाद जो आता है कि transparency of the clinical trial, यानी कि जो भी ट्रायल जो कंडक्ट हो चुका है उसकी ट्रांसपेरेंसी पब्लिक डोमेन में आए कि क्या इस स्टेज पे क्या क्या इम्पैक्ट्स या क्या क्या सक्सेस हुआ, जिससे कि लोगों को भी पता चल सके कि ये सिचुएशन आ सकता है, या फिर आ, लोग भी जान सकें कि मैं अगर कोई सेकेंड फेज़ में गया है या फर्स्ट फेज़ में पार्टिसिपेट किया है तो लोग सेकेंड फेज़ में जब तक कि उसमें और इम्प्रूवमेंट ना आए लोग पार्टिसिपेट ना करें। तो अब ये क्वेश्चन आता है कि क्या क्लिनिकल ट्रायल सेफ है, क्या क्लिनिकल ट्रायल में पार्टिसिपेट करना, वॉलेंटियर पार्टिसिपेट करना लोगों के लिए क्या ये सही है, या क्या कंपनियां को क्लिनिकल ट्रायल के लिए जब जाती हैं, जब स्पेशली ह्यूमन बॉडी पे, क्या इसकी आ, आपको ये बता सकता है कि क्या ये सेफ है ह्यूमन बॉडी पे? तो ऐसा तो सबसे पहले आपको याद रखना है कि कोई भी ट्रीटमेंट कम्प्लीटली सेफ नहीं होता है, लेकिन हमें क्लिनिकल ट्रायल में हमेशा ही आ, ये ध्यान देना होता है कि कहीं बॉडी को इम्पैक्ट ना हो, कोई कहीं उसको जान की खतरा ना हो। और इसमें सबसे जो इम्पोर्टेंट ये चीज़ होता है कि क्लिनिकल ट्रायल जब भी होगा तो इसकी जो जो इसकी जो आउटकम होगी कहीं वो ह्यूमन हिस्ट्री को चेंज ना कर दे। तो ऐसा अभी ये माना जा रहा है कि मे भी ऐसा हो सकता है, अगर फिफ्टींथ ऑफ अगस्त नहीं तो maybe even fifteen to one month even ज़्यादा हो सकता है। और हम ऐसा आशा करते हैं कि अक्टूबर तक शायद अगर सब कुछ सही रहा तो कोविड नाइन्टीन की जो वैक्सीन है वो इंडिया में अवेलेबल हो जाएगी, ऐसा ICMR का कहना है। तो हम आशा करते हैं फिंगर्स क्रॉस्ड कि ये वैक्सीन जल्दी से जल्द अवेलेबल हो इंडिया में, और अगर इंडिया खुद इंडिजिनियस इसे बनाता है तो ये हमारे लिए बहुत ही अपलोडेबल और ओवरऑल वर्ल्ड में इसे एक्सेप्ट किया जाएगा और ये हमें गौरवान्वित करने वाला क्षण होगा। तो ये था आज का ये सेशन, और इस सेशन में मैंने एक ही आज एडिटोरियल डिस्कस किया कि due to paucity of time, और कल तक तो मैं आशा करता हूँ कि आपको इसमें कुछ सीखने को मिला हो। So till we meet in next time, thank you and God bless to all of you.